मित्रों जय मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में जय मातादी जरू लिखे मातारानी आप सभी का कल्यान करेंगे मित्रों वर्स 2023 में स्रामण पोडिमा ब्रत कब है जानिये दीनवतारी क्या है और पूजा करने का सो मुहुर्ट कब है पूजा विधी क्या है और पोडिमा तिथी कब सुरू होगी कब समाप्त होगी जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे शेयर करेंगे मित्रों हिंदू पंचांग के अनुसार स्रावण मास में आने वाली पूर्डिमा स्रावण या स्रावणी पूर्डिमा का लाती है धार्मी ग्रंथों में इस दिन इस नान तप और दान का विशेश महत्व है स्रावण पूर्डिमा के दिन ही रक्षा बंधन का तेवहार भी मनाया जाता है मध्य भारत में और उत्तर भारत में कजरी पूर्डिमा का पर्व भी स्रावण पूर्डिमा के दिन ही मनाया जाता है इस दिन यग्यो पवित पूजन और उपनयन संसकार करने का बिधान है चंद्र दोस से मुक्ती के लिए स्रामण पोडिमा स्रेश्ण मानी गई है स्रामण पोडिमा पर मध्य और उतर भारत के कुछ हिस्सों में कजरी पूनम का परो भी मनाया जाता है इसमें महिलाएं नौमी के दिन पेंड के पत्तों से बने पातर में मिट्टी डाल कर जवब होती हैं और पोडिमा के दिन धोम धाम के साथ जवब के इन पातरों को लेकर नदी में विसरजिन करने जाती हैं महिलाएं इस दिन ब्रत रख कर अपने पूत्र की लंबी आयू और उसके सुक सम्रिद्धी की कामना करती है। स्रामण पोडिमा बिभिन छेत्रों में अलग-अलग प्रकार से मनाई जती है। स्रामण पोडिमा पर रक्षा बंधन मनाने की परंपरा है। अता इस दिन देवी देवताओं का पूजन करके रच्छा सुत्र बाधने का बिधान है। इस दिन पितरों के लिए तरपन भी करना चाहिए। गाय को चारा, चीटियों और मचलियों को आठा दाने डालना चाहिए। स्रामण पोडिमा के दिन चंद्रमा अपनी पूण कलाओं में होता है। अता इस दिन चंद्रमा की पूजा करने से चंद्र दोस से मुक्ति मिलती है। आज के दिन भागवान विश्रू और माता लच्मी का पूजा करने का बिधान है। बिश्रु लच्मी के दर्शन से सुक धन और संब्रिधी की प्राप्ति होती है क्योंकि स्त्रावण मास में भगवान स्यू की विशेश रूप से आराधना की जाती है इसलिए पोडिमा के दिन भगवान संकर का रुद्रा विशेख करना चाहिए मित्रों आपको बता दे कि वर्ष 2023 में स्त्रावण पोडिमा का ब्रत 31 अगस्त दिन गुरुवार को मनाई जाएगी और पोडिमा तिथी सुरू होगी 30 अगस्त 2023 को सुबह 11 बजे और पोडिमा तिथी समाप्त होगी 31 अगस्त 2023 को सुबह 7 बचकर 7 मिनट पर